हेलो गाईस एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ओक्सीजन कॉंसेंट्रेटर क्या होता है और कोरोना मरीज के लिए काफी जादा इंपोर्टिन क्यों है तो गाईस सबसे पहले जान लेते हैं कि ओक्सीजन कॉंसेंट्रेटर क्या होता है जैसे कि आप सभी जानता है कि हमारे आसपास मौझूद हवा में बहुत तरीके की गैस होते हैं ये एक ऐसे टाइप का मसीर है जो कि हवा में ओक्सीजन को अलग कर देता है ये डिवाइस हवा को अपने भीतर लेकर अन्य गैसों को अलग करकर सुध ऑक्सीजन को सप्लाई करता है इंडिया में से बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं जहां पर ऑक्सीजन सपोर्ट की ववस्ता नहीं है ऐसे में ये डिवाइस काफी जादा मददगार है इसके अलावा इस समय की बात करें तो यहां पर बहुत सारे हॉस्पिटल्स में बेड नहीं है ऐसे में किसी भी कोईड मरीज को घर पर रहकर इस मसीन के द्वारा आसानी से ऑक्सीजन सप्लाई करके इलाज किया जा सकता है और ये काफी अच्छा विकल्प है ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर के फाइदे में आपको बताता हूँ अगर कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित है और घर पर रहकर वो इलाज कर रहा है तो उसके लिए काफी अच्छा ये विकल्प हो सकता है इस डिवाइस में एक मिनट में पांच से दस लिटर ऑक्सीजन सप्लाई करने की छमता है इसके अलावा ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर को ऑक्सीजन सिलेंडर की तरह बार-बार रिफिल करने की भी जरुवत नहीं पड़ती सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपके यहाँ पर बिजली की सप्लाई नहीं है तो आप इसे इनवर्टर से भी चला सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ कि ऑक्सीजन सिलेंडर और ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर में क्या फर्क होता है हॉस्पिटल में मरीज को जो ऑक्सीजन दी जाती है वो हॉस्पिटल में बड़े कंटेनर में स्टोर होता है इसी कंटेनर से ऑक्सीजन की सप्लाई को धीरे धीरे पाइप के माध्यमदारा मरीज के बेड तक सप्लाई की जाती है वहीं अगर oxygen concentrator की बात करें तो यह एक छोटा और घरलू oxygen plant माना जा सकता है जिसे आप कहीं भी आसानी से एक जग़े से दूसरी जग़े लेके जा सकते हैं आज के समय में oxygen supply की इतनी ज़्यादा कमी महसूस हो रही है ऐसे समय में यह oxygen concentrator काफी ज़्यादा मददगार सावित हो सकता है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इंडिया में second wave में के second week में हो सकता है आए ऐसे में यह device काफी ज़्यादा मददगार सावित होने वाली है तो गाईस ज़र से छोटी सी लिगन बहुत important information थी वीडियो पसंद आता है तो like कीजेगा और जादे तो लोगों को share कीजेगा तो चलिए आपको मिलता नेक्स वीडियो में